वेल, Tejasswi Prakash की Naagin6 के सेट से एक बड़ी खबर आ रही है। Simba नागपाल के साथ हो गया है एक बहुत bada hadsa। जी हाँ, एक बड़ा एक्सीडेंट हो गया है शूटिंग के दौरान Simba नागपाल के साथ। आखिर क्या कुछ हुआ है और क्या Simba नागपाल शो को छोड़ देंगे? कई सारी, अ, सवाल जो है फैंस के मन में आ रहे हैं। तो चलिए आपके इन सवालों के जवाब देते हैं। आप देख रहे हैं Fifafooz, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त वेदांगी कर्णिक। बता दें आपको कि फिलहाल Simba नागपाल जो है आ, हमें दिखाई दे रहे हैं एज अ विलन और कहीं ना कहीं, आ, वो अलॉन्ग विथ महक, आ, जो है प्रथा को, आ, जो है धोखा दे देते हैं, प्रथा को, आ, फांसी की सजा तक पहुंचाते हैं, जिसके बाद उन्हें एक्चुअली कोई भी फ-, प्रथा से फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन एज सच महक के साथ भी उनका कोई रिश्ता नहीं होता है। दोनों, अ, जो एक दूसरे से प्यार नहीं करते, ये बात क्लियर है। और कहीं ना कहीं दिखाई दे रहा है कि Simba जो है, Simba का जो एक्चुअल कैरेक्टर है ऋषभ वाला, ये ऋषभ नहीं है। ऋषभ मोस्टली वो बंद दरवाजे के पीछे है, इस तरीके से स्पेकुलेशंस की जा रही है। और बाहर जो है कोई और बहरूपिया है या कोई नाग या नागिन है जो Simba के, अ, अ, जो ऋषभ का किरदार है उसमें हमें दिखाई दे रहा है। वेल, इसके ऊपर से पर्दा तो आने वाले समय में खुल ही जाएगा कि ऋषभ है या ऋषभ का बहरूपिया, क्या प्रथा के अगेंस्ट सच में वो है या नहीं। लेकिन फिलहाल आपको बता दें एक अप, एक अपकमिंग सीन के चलते, आ, Simba का जो कैरेक्टर है ऋषभ और महक और उर्वशी, इन तीनों के बीच जो है बहुत ही बड़ी घमासान लड़ाई होने वाली है। और इस ही सीन के शूट के दौरान बहुत ही गहरी चोट जो है Simba नागपाल को लग जाती है। उनके हाथ में कुल्हाड़ी थी और कुल्हाड़ी सीन के चलते उन्हें ज़मीन पर जोर से पटक के मारनी थी। लेकिन जब ये सीन किया जा रहा था, गलती से Simba ने अपने खुद के पैर के ऊपर वो कुल्हाड़ी मार दी। जी हाँ, वो जो सेइंग है पैर पे कुल्हाड़ी मारना, Simba ने कुछ ऐसा ही कर दिया और उनके पैर पे बहुत ही गहरी चोट लग गई। अभी तक ये बात क्लियर नहीं हो पा रही है कि, अ, वो जो कुल्हाड़ी थी उसके शार्प एजेस जो होते हैं, शार्प, अ, जो वेपन है वहाँ से ही उन्हें लगा है या फिर उन्हें, अ, जो वुडन स्टिक होती है उसके पीछे की, क्या उनके पैर में वो लगी है। मोस्टली तो शूट के दौरान कभी भी रियल इंस्ट्रूमेंट्स वो यूज़ नहीं करते, अ, फॉर्ज किए जाते हैं और, अ, शायद वो ब्लेड जो होगी वो, अ, शार्प नहीं होगी, ऐसा होप कर सकते हैं। मोस्टली शायद उन्हें वो वुडन स्टिक लगी हो। तो अभी तक ये नहीं पता चला है कि जो चोट लगी है Simba को इतनी बड़ी, वो किस वजह से लगी है, क्या शार्पनेस ऑफ द वेपन की वजह से लगी है या जो वुडन स्टिक होती है, जो हैंडल होता है जो जिससे पकड़ा जाता है कुल्हाड़ी को, क्या उससे लगा है। लेकिन बहुत ही गहरी चोट लग गई थी Simba को, जिसके चलते इमरजेंसी मेडिकल सर्विस मेडिक्स बुलाने पड़े, जिसके चलते Simba को वहाँ पे मेडिकल हेल्प दी गई और उसको ठीक कराया गया। लेकिन बता दें Simba being the professional that he is, उन्होंने शूटिंग बिल्कुल भी नहीं रोकी और उनके आने वाले जो सीन्स थे उन्होंने वो शूट कर दिए। ये दिखता है, ये दिखाता है कि Simba में किस तरीके का प्रोफेशनलिज्म है। इतनी गहरी चोट लगने के बाद, इतना गहरा जो है वुंड उनके पैर पे होने के बावजूद उन्होंने अपने सीन्स देना नहीं भूले। क्या कुछ कहना चाहते हो Simba के बारे में? Do let me know in the comment section. I see you guys soon.